हम लोगों ने एक सिम ख़रीदा था, Thailand का सिम जो Thailand में भी वर्क करे, ताकि हम लोग को वहाँ से वहाँ Hello everybody, welcome to my channel, this is Ankita. आज मैं हूँ यहाँ पे अपना Thailand trip का एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए एंड आप लोगों को बताने के लिए कि आप Thailand trip अपना कैसे प्लान कर सकते हैं। मेरा मेरा trip six to seven days का था, तो मैं आज आपसे शेयर करूँगी कि सिक्स टू सेवन डेज़ में आप Thailand में कहाँ कहाँ घूम सकते हो। Thailand trip प्लान करना थोड़ा ट्रिकी, थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है because you have lot of lot of options to see and you don't want to miss out anything. तो मैं आपको ये बताऊंगी कि हम लोग कहाँ कहाँ घूमे थे एंड कितने दिन कहाँ स्टे करना चाहिए and all of that. So let's begin. पहले तो आप यहाँ से आपको आपका जो भी नियर बाय सिटी है वहाँ से बैंकॉक या Phuket, wherever you want to go first, वहाँ का टिकट चेक करना चाहिए आपका, आपको कॉस्ट कहाँ का सस्ता आ रहा है। टिकट आपसे शेयर करने वाली, आप टिकट कैसे बुक कर सकते हैं एंड आपको कितने दिन पहले टिकट बुक करना चाहिए। टिकट आप ऑनलाइन जाके बुक कर सकते हैं, ये सबको पता है, पर हाँ, अगर आप थ्री टू सिक्स मंथ्स पहले टिकट बुक करेंगे तो आपको बहुत बहुत चीप रेट्स में आपको टिकट्स मिल सकते हैं Thailand के लिए। हम लोगों ने three to six three to four months पहले ही टिकट किया था, हमें बहुत अच्छे में बहुत अच्छे रेट में मिल गया था। आप अप्रॉक्स, आप कभी भी टिकट करोगे तो अप्रॉक्स ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में आपको राउंड ट्रिप मिल जाएगा, और अगर आप पहले करते हो तो आपका और भी कम रेट में मिल सकता है, लाइक पंद्रह से बीस हज़ार में आपको राउंड ट्रिप लग जाएगा। उससे भी सस्ता हो सकता है, आप चेक कर लेना। रेट तो ऊपर नीचे होते रहते हैं, तो आप चेक करके आप अगर फ्यूचर में प्लान कर रहे हो तो आप अभी ही टिकट कर सकते हो। एंड उसके बाद आप किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट पे चेक कर सकते हो, Skyscanner, Goibibo, M M T, whatever. And yes, उसके बाद आपको जाने से पहले क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रखने चाहिए वो मैं आप बताऊंगी आपको। डॉक्यूमेंट्स में आपका होना चाहिए पासपोर्ट, वो तो इम्पोर्टेंट होता ही है, एवरीबडी नोज़। पासपोर्ट के बाद आप पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो फ़ोटोज़ रख लेना, क्योंकि फ़ॉरेन में अगर आपको लगता है इन केस तो फ़ॉरेन में क्लिक कराना थोड़ा एक्सपेंसिव हो सकता है, तो आप passport size photo copy passport size photos रख लेना। एंड हाँ, होटल बुक करा लेना निकलने से दस दिन पहले, हफ्ते दस दिन पहले आप टिकट होटल बुकिंग करा लेना एंड उसका फ़ोटो कॉपी रख लेना। उसके बाद और क्या चाहिए होता है, travel insurance. Yes, travel insurance मत भूलिएगा। ट्रैवल इंश्योरेंस इन इसलिए होता है ताकि आप फ़ॉरेन जाओ और आपके साथ कोई इंसिडेंस हो जाता है इन केस, वैसे तो होता नहीं है बट इन केस हो जाता है तो वो इंश्योरेंस वहाँ पे लग जाएगा और आपका सारा एक्सपेंस उसमें कवर हो जाता है। तो ट्रैवल इंश्योरेंस आप किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट से करा सकते हो। हम लोगों ने एम एम टी से कराया था, आप किसी से भी करा सकते हो, आपकी मर्ज़ी है।
आ, उसका भी फ़ोटो कॉपी रख सकते हो आप। एंड uh, जितने भी डॉक्यूमेंट्स आप आपको लग रहे हैं उसका फ़ोटो कॉपी करके आप एक फ़ाइल में रख सकते हो। एंड वो फ़ाइल uh, आपके साथ होना चाहिए हमेशा of course first of all आपको डिसाइड करना होगा कि आप कितने दिन का ट्रिप प्लान कर रहे हो। अगर आप लॉन्ग ट्रिप प्लान कर रहे हो तो you have you can आराम से आप हर जगह पे like Phuket Krabi and Phi Phi island में तो आराम से दो दो तीन तीन दिन आप स्टे करके सारा कुछ घूम सकते हो। लेकिन अगर आपको जल्दी घूमना है तो उसके लिए मैं बताती हूँ आपको कैसे प्लान करना चाहिए। हम लोग यहाँ से पहले फुकेट गए थे। फुकेट हम लोग दो दिन स्टे किया था हम लोगों ने। एंड उसके बाद हम लोग वहाँ से फीफी आइलैंड गए थे फेरी से। फीफी आइलैंड में भी हम लोग एक दिन का प्लान था, लेकिन मेरे को वहाँ पे इतना अच्छा लग रहा था कि मुझे और रुकने का मन था। तो नेक्स्ट डे भी हम लोग स्टे किए, बट नेक्स्ट डे हम लोग चले आए थे। सो बैंकॉक से, बैंकॉक के बाद आप जा सकते हो बैंकॉक से क्राबी क्राबी से आप फीफी आइलैंड घूम सकते हो। दो दिन, तीन दिन how whatever time you want to spend there. उसके बाद फीफी आइलैंड के बाद हम लोग क्राबी गए। क्राबी से वापस हम लोग बैंकॉक गए एंड बैंकॉक में थोड़ा बहुत शॉपिंग वॉपिंग किया एंड एक दिन स्पेंड किया, उसके बाद हम लोग वापस आ गए। तो ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था कि हम लोगों को यहाँ से if you are going from India then you should go first to Bangkok, क्योंकि लास्ट में बैंकॉक रखना is like Bangkok is like a city view, तो उतना मतलब जितना भी घूमा होता है वो थोड़ा ऑफ हो जाता है, क्योंकि Bangkok is just a city, it's a good city like Delhi in India. तो अगर आपको दिल्ली लास्ट में घूमना है तो you can put Bangkok in last, but मेरा पर्सनली सजेशन ये है कि आपको पहले बैंकॉक जाना चाहिए। बैंकॉक थोड़ा बहुत घूम लो and you can do shopping there. Platinum mall is in Bangkok, अच्छा मॉल है गर्ल्स uh, के लिए, मतलब कोई भी जा सकता है, बॉयज़ भी जा सकते हैं, girls every everybody, but shopping के लिए बहुत अच्छा है। आप कपड़े खरीद सकते हो वहाँ पे जाके। So guys, now I am going to share some clips, Thailand के कुछ क्लिप्स, फुकेट में नाइट पार्टीज़ के क्लिप्स एंड uh, हम लोग फीफी आइलैंड फेरी से जाते हैं उसके कुछ क्लिप्स एंड फीफी आइलैंड में इबीज़ा पूल पार्टी जहाँ हम लोगों ने स्टे किया था वहाँ पे पूल पूल पार्टी ऑर्गेनाइज होता है शाम से, तो उसके कुछ क्लिप्स एंड हाँ रात में वहाँ पे नाइट पार्टी भी होती है। एंड uh, और कहाँ पे, हाँ क्राबी के कुछ क्लिप्स। तो जितने भी मेरे पास क्लिप्स हैं I am going to share with you all, एक बार उसको आप लोग देख लीजिए।
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my Fingers as I heard you say.
And yes Thailand में आप सोच रहे होगे कि लोकली आप आप पहुँच तो जाओगे लेकिन आप कैब वगैरह कैसे बुक करोगे? तो वहाँ पे ऊबर या ओला I don't think कि वर्क करता है। वहाँ पे ग्रैब ग्रैब वर्क करता है। Grab is an app like Uber in India तो आप ग्रैब डाउनलोड करके आप ऑनलाइन बुक कर सकते हो। एंड अगर आप सोलो ट्रिप पे जा रहे हो तो आ, आप वहाँ पे एक बाइक का भी एक ऐप आता है। ग्रैब पे ही वो ऑप्शन आता है। आप बाइक भी ले सकते हो लाइक रैपिडो इन इंडिया तो आप वो भी कर सकते हो। लेकिन ग्रै और लोकली आप टुक टुक भी वहाँ चलता है तो टुक टुक भी कर सकते हो, आपकी मर्ज़ी है लोकली घूमने के लिए। लेकिन हम लोगों ने ग्रैब ग्रैब यूज़ किया था एंड एक एक फ़र्स्ट डे कैब बुक किया था तो आप भी वो कर सकते हो। थोड़ा एक्सपेंसिव होता है बट कंफर्टेबली आपको घूमना है तो आप वो that option is good. मैं, हम लोगों ने first day Grab app Grab से आ, कार मंगाई थी, लेकिन उसके बाद मैंने, हम लोगों ने उसी लेडी से बात करके नेक्स्ट डे भी बुक कर लिया था। तो you can negotiate करके, अगर आप नेगोशिएशन में अच्छे हैं तो आप उसी से बात करके आप आगे के दिन भी घूम सकते हो। And yes one more thing, हम लोग एयरपोर्ट पे पहुंच के हम लोगों ने एक सिम ख़रीदा था, Thailand का सिम, जो Thailand में भी वर्क करे, ताकि हम लोग को वहाँ से, वहाँ पे पहुँचने के बाद कुछ भी ऐप वगैरह डाउनलोड करने में या कुछ भी किसी भी चीज़ में दिक्कत ना हो। तो हम लोगों ने एयरपोर्ट पे ही, इंडिया के ही एयरपोर्ट पे ख़रीद लिया था। उसका cost one thousand I N R आया था। तो आप भी एयरपोर्ट पे सिम खरीद सकते हो। बैंकॉक से you can go Krabi, Krabi Krabi से you can go to Phi Phi island, Phi Phi island से फिर फुकेट आके फुकेट से आप फ़्लाइट मिल जाएगी आपको बैक इंडिया की। तो आप फुकेट से, फुकेट को लास्ट में रखो या फिर बैंकॉक को, को लास्ट में रखो, क्योंकि यही दोनों जगह से आपको रिटर्न फ़्लाइट मिलेगी इंडिया की। हम लोगों ने बैंकॉक लास्ट रखा था, बट I personally suggest कि आपको फुकेट लास्ट रखना चाहिए। तो अब मैं बात करूँगी फ़ूड का। वहाँ पे फ़ूड इंडियन, अगर आप किसी भी रेस्टोरेंट में जाओगे जहाँ पे थाई फूड है तो वो आपको I don't think कि इंडियंस को पसंद आएगा। तो हम, हम लोगों ने, हम लोग जितनी बार भी मील लिया वो इंडियन रेस्टोरेंट्स में मिला। इंडियन रेस्टोरेंट्स बहुत सारे हैं वहाँ पे, तो आप इंडिया इंडियन रेस्टोरेंट रेस्टोरेंट्स में खा सकते हो जाके।
वेज भी मिल जाएगा आपको, नॉन वेज भी मिल जाएगा। वी आर नॉन वेजिटेरियंस तो हम लोगों ने नॉन वेज ही प्रेफर किया था। एंड येस हम लोगों ने कहाँ पे एक कोरियन रेस्टोरेंट था वहाँ पे क्राबी में आई थिंक क्राबी में कोरियन रेस्टोरेंट में खाया था, वो बहुत ही टेस्टी था। आप कोरियन रेस्टोरेंट अगर कोरियन फ़ूड आपको पसंद है तो आप ज़रूर जा सकते हो। Like I loved it and हाँ आप पैनकेक्स ज़रूर ट्राई करना, वो फ्रेशली आपके सामने वो बना के पैनकेक्स देते हैं, fruit pancakes like banana, mango, strawberry, whatever flavour you want. आप कोई भी फ्रूट फ्लेवर का या किसी भी टाइप का आप पैनकेक वो आपको बना के देते हैं। एंड को वहाँ का लोकल चीज़ आप ज़रूर ट्राई करिएगा, street street thing like juices juices एकदम फ्रेश होते हैं, जूसेस, फ्रूट्स, ये सब एकदम आपको फ्रेश फ्रेश बहुत मतलब बहुत ही फ्रेश पल्प बहुत अच्छा लगता है। तो आप फ्रेश फ्रूट्स ज़रूर खाइएगा एंड जूसेस ज़रूर ट्राई करिएगा। And yes, one more thing I would like to suggest कि आप यहाँ से लाइक इंडिया से निकलने से पहले आप अपना अपना मनी एक्सचेंज करा लेना, बाट में कन्वर्ट करा लेना, कहीं भी आप अपने सिटी से करा सकते हो या किसी भी मेट्रो सिटी में हो जाएगा। एयरपोर्ट से I would I would not suggest क्योंकि एयरपोर्ट पे उतने अच्छे रेट्स मिलते नहीं हैं, तो आप अपने सिटी में ही कहीं से करा लेना एक्सचेंज, क्योंकि ये वीज़ा ऑन अराइवल होता है एंड वीज़ा का जो पैसा होता है, कॉस्ट आता है, वो बाट में ही वो एक्सेप्ट करते हैं, वो आई एन आर में एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो आप ना ही डॉलर्स में आई थिंक एक्सेप्ट करते हैं, वो बाट में ही करते हैं एक्सेप्ट। तो आप बाट कन्वर्ट कुछ पैसे करा लेना, बाकी आपकी मर्ज़ी, आप वहाँ जाके भी करा सकते हो, लेकिन not on airports, it's a big no. Yes, so that's it. जितना मेरे को याद था तो मैंने वो शेयर कर दिया। अगर आपको और भी कुछ पूछना है तो आप you can just comment and ask, अगर मुझे पता होगा तो मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करूँगी। And thank you, thank you for watching. Bye bye, see you in my next blog.